दसवीं कक्षा की विज्ञान विषय की इस ऑनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है। हम यहाँ पे अध्याय बारह विद्युत पढ़ रहे हैं। अभी तक हमने प्रतिरोध के बारे में सीखा था पिछले वीडियो के अंदर, और वहाँ पे हमने देखा था प्रतिरोध, प्रतिरोधकता किस प्रकार से होती है, उनके एसआई मात्रक क्या है। ओम का नियम हमने सीखा था और वहीं से हमने प्रतिरोध के बारे में जाना था। हमने सीखा था कि प्रतिरोध को हम आर से लिखते हैं और उस प्रतिरोध का जो एसआई मात्रक होता है, जो एसआई मात्रक है उसको हम ओम से लिखते हैं। वहां पे हमने ये भी देखा था कि प्रतिरोध का मान बदलता रहता है, वो उसकी लंबाई उसकी चौड़ाई के ऊपर निर्भर करता है। परंतु प्रतिरोधकता, जिसको हमने रो से लिखा था प्रतिरोधकता, उसका मान उसके प्रकृति के ऊपर निर्भर करता है, उसका मान नहीं बदलता एक पदार्थ के लिए। उसका मान उसकी भौतिक अवस्थाओं के ऊपर निर्भर करता है और उसका मान उसकी लंबाई या चौड़ाई बदलने से नहीं बदलता। अब कई बार होता क्या है कि हमें प्रतिरोध, एक प्रतिरोध लगा दिया, परंतु हमारे पास मान के चलें कि हमारे पास कोई प्रतिरोध है बारह ओम का और हमें चाहिए चार ओम का, तो हम क्या करें? हमारे पास क्या ऐसा कोई तरीका है इस बारह ओम से चार ओम बनाए? तो हमें क्या करना पड़ेगा, इन प्रतिरोधों को कुछ इस तरीके से जोड़ना पड़ेगा कि वो हमें चार ओम दे दे। तो इस तरीके से प्रतिरोधों का हम क्या करते हैं, संयोजन करते हैं, उनको जोड़ते हैं, उनको इकट्ठा करते हैं। संयोजन के दो तरीके होते हैं, एक होता है हमारे पास श्रेणी क्रम संयोजन और दूसरा जो होगा हमारे पास वो होगा समानांतर क्रम संयोजन। तर क्रम संयोजन। तो ये दो तरीके हैं। आज इन्हीं दोनों तरीकों के बारे में मैं यहाँ पे आप इसके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात बताऊं यहाँ पे कि इनमें से एक प्रश्न आपके फाइनल एग्जाम में आ ही जाता है, तो इसलिए पूरे वीडियो को आपको ध्यान से देखना है, समझना है और अपने नोट्स साथ के साथ आपने प्रिपेयर करने हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे श्रेणी क्रम संयोजन की। प्रतिरोधों को श्रेणी में कब जोड़ा जाए? तो देखिए, मान लीजिए मेरे पास तीन प्रतिरोध हैं, एक का मान आर वन, एक का मान आर टू और तीसरे का आर थ्री है। तो उनको श्रेणी में जोड़ने के लिए हम इस तरीके से जोड़ेंगे, लगातार एक श्रृंखला बनाते हुए चलें तो वो श्रेणी क्रम संयोजन होता है। ये आर वन, ये are to और ये आर थ्री. यहाँ पे इसको हमने विद्युत धारा के साथ जोड़ दिया। विद्युत बैटरी जो है हमारी वो ये है, धनात्मक और ऋणात्मक, और हमने पढ़ा था जो विद्युत धारा है वो धन से ऋण विभव की तरफ बहती है। मान लेते हैं इसमें बह रही विद्युत धारा आई है।
तो एक दो तीन बातें आपको ध्यान रखनी है, वो ये कि श्रेणी क्रम संयोजन में, श्रेणी क्रम संयोजन में विद्युत धारा का मान सेम रहता है, यानी कि वो बदलता नहीं है। आई जो होगा वो क्या रहेगा, वो एक समान रहेगा, वो बदलेगा नहीं, और जो विभवांतर है, विभवांतर जुड़ जाता है। तो ये ध्यान रखें, विभवांतर यहाँ पे जुड़ेगा और करंट है, विद्युत धारा है, वो एक समान रहेगी। तो ये तो तरीका है श्रेणी क्रम संयोजन का। अब आइए, अब हम बात करते हैं समानांतर क्रम संयोजन की। समानांतर क्रम संयोजन, जब वो समानांतर को पार्श्व क्रम संयोजन भी कहते हैं, जब क्या है विभिन्न प्रकार के जो प्रतिरोध हैं वो एक दूसरे के समानांतर हों। समानांतर इस तरीके से बनते हैं, इस तरीके से जब उनको जोड़ा जाएगा तो इस तरीके से वो समानांतर बनेंगे। तो इस टाइप से जब वो जुड़े हुए होंगे तो यह होता है हमारे पास समानांतर क्रम संयोजन। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें, यहाँ पे हमने इनको जोड़ दिया है। ये सिरा हम इसका कह देते हैं ए है और ये दूसरा सिरा हमने कह दिया बी। इसका मान R1, इसका मान R2 और इसका मान हम यहाँ पे मान के चलते हैं R3 है। अब देखिए यहाँ पे जो विद्युत धारा है, समानांतर क्रम संयोजन के अंदर विद्युत धारा है वो बदलेगी। पहले में से I1 हम कह सकते हैं, इसमें I2 कह सकते हैं और इसमें हम कह सकते हैं I3। इस तरीके से यहाँ पे इसको भी एक बैटरी के साथ जोड़ देते हैं। ये बैटरी का धन टर्मिनल, ये बैटरी का ऋण टर्मिनल, इस तरीके से हमारे पास आ जाती हैं इनके मान। आइए अब हम प्रयास करते हैं इनका मान निकालने का कि प्रतिरोधों को जब श्रेणी क्रम या समानांतर क्रम संयोजन किया जाता है तो उनका मान किस प्रकार से हम प्राप्त करें, उसका समतुल्य मान क्या होगा। तो एक चीज आप यहाँ पे ध्यान रखिए कि ओम्स लॉ हमने पढ़ा था, ओम, ओम्स का जो ओम्स लॉ था, जो ओम का नियम था, ओम का नियम ये हमने पढ़ा था और इसके अनुसार, इस नियम के अनुसार V बराबर है I R होता है। जब यहाँ पे इसके साथ हम यहाँ पे V बराबर I R करेंगे तो ये मैंने बताया था कि यहाँ पे जो विभवांतर है उसका मान हर एक के जो प्रतिरोध होगा उसके साथ अलग-अलग होगा। यहाँ पे V2 हम कह सकते हैं विभवांतर जो होगा, और यहाँ पे V3 हम विभवांतर कह सकते हैं, और V मान सकते हैं विभवांतर जो है वो बैटरी का। तो यहाँ पे जो विद्युत धारा है वो एक समान रहती है, परंतु जो विभवांतर है वो जुड़ जाता है, V1 V2 जमा V3, इस तरीके से होगा।
अब इस पहले के लिए जो पहला केस आपको दिखाई दे रहा है, इसके लिए V1 का मान पता लगाएं तो हमें पता है V1 बराबर है I R one, क्योंकि ओम का नियम ये लिखा हुआ है। इस ओम का नियम जब हम इस पहले प्रतिरोध के ऊपर लगाते हैं तो इस प्रतिरोध के ऊपर लगाएंगे तो ओम के नियम के अनुसार V बराबर है I R हमारे पास हो जाएगा। अब आगे चलते हैं, इसी तरीके से दूसरा V2 I और दूसरे प्रतिरोध का मान कितना है R2, और इसी तरीके से V बराबर है I R three. तो तीनों प्रतिरोधों के जो विद्युत विभवांतर है वो यहाँ पे इस तरीके से हम पता लगा सकते हैं। अब इससे थोड़ा सा आगे चलते हैं। यहाँ पे अब हम बात करें तो इन सब मान को जब हम इस जो पहले इक्वेशन हमने बनाई थी यहाँ पे इस समीकरण के अंदर रख दें, इसको मैं एक कह देता हूँ, तो इसको समीकरण एक में रखेंगे तो V बराबर है V1 plus V two plus V three, तो V1 का मान है I R one जमा I R to और जमा I R three. अब यहाँ पे हम मान लेते हैं आर एस। आर एस क्या है? श्रेणी क्रम का कुल प्रतिरोध है। अब इस चीज को हम जब ऊपर यूज इस, इस इक्वेशन में लिखेंगे तो देखिए इसमें से करंट जो विद्युत धारा है वो आई बह रही है, यहाँ से आप देख सकते हैं। तो I R बराबर है I R one जमा I R to जमा I R three. इसमें से आई कॉमन निकल आएगा, हमारे पास बचेगा R one plus R two plus R three. आगे चलते हैं इसको, यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों तरफ आई है तो आई से आई कैंसिल आउट हो जाएगा और हमारे पास जो बनता है इसके अंदर हम यहाँ पे I R S लिख सकते हैं। तो आर एस जो समाना श्रेणी क्रम संयोजन होगा उसके अंदर कुल प्रतिरोध ये बन जाता है। तो यहाँ से हमें एक चीज स्पष्ट होती है वो ये कि श्रेणी क्रम संयोजन के अंदर जो भी हमने यहाँ पे निकाला, इस श्रेणी क्रम संयोजन के अंदर कुल प्रतिरोध उन सभी प्रतिरोध के जोड़ के बराबर होता है। मान लेते हैं अब यहाँ पे किसी का एक उदाहरण हम सीखने का प्रयास करते हैं कि मेरे पास तीन प्रतिरोध हैं, एक का मान आर जो है प्रतिरोध का मान पाँच ओम है, दूसरे प्रतिरोध का मान मान लेते हैं मेरे पास दो ओम है और तीसरे प्रतिरोध का मान मान लेते हैं हमारे पास तीन ओम है। तो यहाँ पे कुल प्रतिरोध क्या होगा? तो देखिए यहाँ पे अगर देखा जाए तो उसके अनुसार जुड़ जाता है, तो पाँच जमा दो जमा तीन और ये हो जाएगा दस, तो कितना हो जाएगा दस ओम। तो जो कुल प्रतिरोध यहाँ पे आया उसका मान होगा दस ओम। तो इस तरीके से हम पता लगा सकते हैं श्रेणी क्रम संयोजन के अंदर जो कुल प्रतिरोध है उसका मान क्या होगा।
आइए अब हम प्रतिरोध को सीखते हैं समानांतर क्रम संयोजन के अंदर या पार्श्व क्रम संयोजन के अंदर प्रतिरोध कैसे निकालें वो सीखने का प्रयास करते हैं। जैसा कि मैंने आरंभ में आपको बताया था कि जो समानांतर क्रम संयोजन है उसके अंदर विभवांतर यानी कि V वो एक समान रहता है, परंतु जो विद्युत धारा है I वो जुड़ जाती है। यहाँ से मान लेते हैं पूरी विद्युत धारा, कुल विद्युत धारा I है, तो ये हो जाएगी हमारे पास I one, दूसरे के अंदर गई आई टू और तीसरे प्रतिरोध के अंदर रेजिस्टेंस के अंदर I three गई है, तो कुल विद्युत धारा हो जाएगी I one plus I two plus I three. अब यहाँ पे भी हम ओम्स लॉ का उपयोग करते हैं और ओम्स लॉ V बराबर है I R था। हमें यहाँ पे प्रतिरोध का मान ज्ञात करना है तो I बराबर है V अपॉन आर हो जाएगा। तो क्योंकि यहाँ पे अलग-अलग प्रतिरोध है, समानांतर क्रम संयोजन हम उपयोग कर रहे हैं, तो इस वजह से हम इस तरीके से इसको लेंगे। अब देखिए यहाँ पे अ, समानांतर क्रम संयोजन की बात करें, समानांतर को इंग्लिश में पैरेलल भी कहते हैं, दैट्स वाई को मैं वी पी से लिखूं तो जो टोटल पोटेंशियल बन जाएगा यहाँ पे आई, और इसको मैं आर पी से लिखूं, आर पी मतलब पैरेलल के अंदर यानी कि समानांतर क्रम के अंदर जो प्रतिरोध का मान है वो। तो यहाँ पे आर पी जो यहाँ से आई आएगा हमारे पास वो आएगा कुल जो पोटेंशियल है यहाँ पे इसको पर, जो विभवांतर है V या पोटेंशियल भी इंग्लिश में इसको पोटेंशियल कहते हैं, वीपी से लिखा है, सो वीपी अपॉन आर पी यहाँ पे हो जाता है। तो देखिए पहले प्रतिरोध के लिए ज्ञात करें तो पहले प्रतिरोध के लिए जो आई वन का मान आएगा ओम्स लॉ के अनुसार वो हो जाएगा हमारे पास V upon are one, यहाँ पे वीपी हमने कहा, और जो दूसरा आएगा यहाँ पे आई टू आप देख सकते हैं इसमें, तो आई टू ये होगा हमारे पास वीपी, क्योंकि ये मैंने बताया था एक समान रहता है, ये चीज़ आप ध्यान रखें, तो आर टू, और यहाँ पे अगर आई थ्री की बात करें तो वीपी अपॉन आर थ्री इस तरीके से बनता है। आइए अब इस इक्वेशन का, इसको समीकरण को हम एक कहते हैं, तो इसका उपयोग करें तो ये हमारे पास आ जाएगा, आई की जगह पे मैं यहाँ से उठा लेता हूँ जो आई की वैल्यूज़ हमने निकाली हैं, तो आई की जगह पे मैं इसकी जगह पे तो ये वैल्यू पुट कर दूंगा तो मेरे पास आ जाएगा V P upon R P, and यहाँ से करें तो V P upon R one, क्योंकि I one का मान आया, प्लस आई टू की जगह पे हम कर सकते हैं V P upon R two plus I three की जगह पे कर सकते हैं V P upon I three. अब देखिए इसमें पूरे में वी पी कॉमन है, बाहर आ जाएगा one by R one plus one by R two plus one by R three.
अब यहाँ से हम वीपी से वीपी को कैंसिल आउट कर सकते हैं, तो हमारे पास जो टर्म बचेगी, जो चीज़ें बचेंगी वो है हमारे पास एक बटा आर पी। तो ये होता है समानांतर क्रम संयोजन के अंदर जो प्रतिरोध होगा, इस तरीके से हम पता लगा सकते हैं। क्या बताया, वन बाई आर पी बराबर है एक बटा आर वन जमा एक बटा आर टू जमा एक बटा आर थ्री। इस तरीके से हम समानांतर क्रम संयोजन के अंदर प्रतिरोध ज्ञात कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि ये एक बटा है। कई बार क्या करते हैं, इसको विद्यार्थी ऐसे ही उलट देते हैं, उल्टा कर देते हैं, वो गलत है, ऐसे नहीं करना है। ऐसे करने से उत्तर जो है वो गलत आएंगे। आइए हम दो प्रतिरोध के साथ यहाँ पे एक उदाहरण लेते हैं। मान लेते हैं मेरे पास एक आर वन है जिसका मान चार ओम है और दूसरा है मेरे पास are to जिसका मान दो ओम है। अब ये कहता है ये दोनों समानांतर क्रम संयोजन में जोड़े जाते हैं तो इनका कुल प्रतिरोध कितना होगा। तो देखिए यहाँ पे आर वन का मान ये है तो आर पी जो है हमारे पास उसका तरीका है एक बटा पहले के लिए चार जमा वन बाई टू। यहां से करेंगे तो then we can get that is eight and this is four plus this is two plus four, हम ऐसे कर सकते हैं, that is six by eight. This is the value of one by R P. आप ध्यान रखें ये एक बटा आर पी की वैल्यू है, हमें किसकी चाहिए, हमें तो आर पी की चाहिएगी। तो आर पी का क्या होगा, इसको उल्टा करना पड़ेगा तो छह बटे आठ होगी। इसको और सोल्व करना चाहें तो आर पी यहाँ पे आ जाएगा that is four by three, इतने ओम। तो ये आप ध्यान रखें, जब भी मान लिखें प्रतिरोध का उसके साथ उसका एसआई मात्रक जरूर लिखें। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि जब भी प्रतिरोध आप यहाँ पे फाइंड आउट करें, लिखने की कोशिश करें प्रतिरोध को, तो जब समानांतर क्रम में ज्ञात करते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि एक बटा जरूर करना है, उससे उलट जरूर लेना है, तो ये ध्यान रखना है। अब एक चीज और ध्यान रखिए कि जो प्रतिरोध हम श्रेणी क्रम संयोजन में हमने जैसे यहाँ पे ज्ञात किया था प्रतिरोध, और उसके बाद अब हम यहाँ पे समानांतर क्रम में कर रहे हैं प्रतिरोध को ज्ञात, तो दोनों ही में प्रतिरोध का मान कम या ज्यादा होता है। तो ये चीज ध्यान रखें कि प्रतिरोध को जब जोड़ा जाता है तो बड़ा मान मिलता है, यानी कि बड़ा प्रतिरोध जब भी हमें चाहिएगा, हमारे पास कुछ प्रतिरोध है और उससे हम कोई बड़ी वैल्यू का प्रतिरोध, बड़ा, बड़े मान का कोई प्रतिरोध हम चाहते हैं, तो उसके लिए हमें उन प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम संयोजन में जोड़ना होता है। और अगर हमारे पास कई बड़े प्रतिरोध हैं, बड़ी वैल्यू की रेजिस्टेंस हैं और हमें छोटी वैल्यू की रेजिस्टेंस चाहिए, तो उनके लिए हमें उनको समानांतर क्रम या पार्श्व क्रम या पैरेलल के अंदर कनेक्ट करना होता है, पैरेलल के अंदर जोड़ना होता है।